नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे Monopoly stocks के बारे में जिसको आप आज के रेट में ख़रीदते हैं तो आने वाले टाइम में आपको एक बेहतर रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि ये जो है एक Monopoly वाला शेयर है और अपने सेक्टर का लीडर स्टॉक्स है। बहुत ही कम चांस ऐसा आता है कि इस स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिलती है, लेकिन जब मार्केट में गिरावट चल रही है तो इस शेयर का भी गिरना भी आम बात है। अभी ये शेयर एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के भाव पे मिल रहा है और पिछले पाँच सालों का डेटा चेक करेंगे तो पाएंगे कि पिछले पाँच सालों में एक सौ चालीस परसेंट का रिटर्न इस कंपनी ने बना कर दिया है। वहीं ऑल टाइम रिटर्न को देखेंगे तो इकतीस हज़ार आठ सौ चौंतीस परसेंट का रिटर्न इस कंपनी ने अपने निवेशकों को बना कर दिया है। तो एक हाई ग्रोथ वाली कंपनी है और अपने सेक्टर की लीडिंग लीडर कंपनी है। इसके जो बिजनेस हैं, जो इसके प्रोडक्ट्स हैं, हर घर में यूज किए जाने वाले प्रोडक्ट्स हैं। इस समय स्टॉक मार्केट में बिकवाली का दौर चालू है, चौतरफा गिरावट हो रही है, कोई भी स्टॉक जो बच नहीं रहा है। लेकिन एक बार इसकी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न को देखेंगे तो आप पाएंगे कि बहुत रियर चांस ऐसा होता है, कभी कभार इसमें गिरावट देखने को मिलती है। ये स्टॉक धीरे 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 ऊपर की तरफ जाता हुआ आपको दिखेगा, बिल्कुल नॉइज नहीं है। लेकिन अब जो गिरावट स्टार्ट हुई है कहाँ तक हो सकती है कोई नहीं बता सकता। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Pidilite इंडस्ट्री लिमिटेड की। Pidilite इंडस्ट्री लिमिटेड जो है एक लीडिंग मैन्युफैक्चर है किसका, जो लकड़ी में, जो प्लाई में जो फेविकोल यूज किए जाते हैं उसको एक कंपनी बनाती है पिडिलाइट। और इसके जो आर एन डी सेंटर हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, वो भी काफ़ी अच्छे हैं। जो इसके मेजर ब्रांड्स हैं जैसे फेविक्विक, फेविस्टिक्स, रॉफ, डॉक्टर फिक्सिट, ठीक है, और फेविकोल। तो फेविकोल की एक दिग्गज कंपनी है और इसका रेवेन्यू बैकअप देखें तो कंपनी अपना रेवेन्यू 52.50% का रेवेन्यू जो है इसका आ, वो क्या बोलते हैं फेविकोल से आता है। और अन्य मटेरियल, रॉ मटेरियल में जो यूज़ किए जाने वाले रॉ मटेरियल्स यूज होते हैं जैसे कि फेविस्टिक्स होता है, और जो छत में जो सीलन से बचाने के लिए जो दवाएं मिलाई जाती हैं उससे एक कंपनी का रेवेन्यू आता है। और पूरे इंडिया में 500 से भी ज़्यादा इसके प्रोडक्ट्स हैं। और इस सेगमेंट में देखें तो इस सेगमेंट में 70% का मार्केट शेयर जो है Pidilite Industries का है। तो फेविकोल और फेविक्विक, फेविकोल इसका मेजर ब्रांड है और फेविकोल एक ऐसा ब्रांड है, एक ऐसी, ऐसे, एक ऐसा प्रोडक्ट्स है जिसका यूज हर घर में लकड़ी के काम में किया जाता है। तो फेविकोल, डॉक्टर फिक्सिट और फेविक्विक इसके तीन मेजर ब्रांड्स हैं।
और जो डॉक्टर फिक्सिट होता है वो भी एक फेविकोल की तरह पदार्थ है और घर में सीलन से बचाने के लिए जो है यूज किया जाता है। जैसे कि आप फिगर्स में देख रहे हैं कि फेविकोल जो दो हाथियों का सिंबल बना होता है फेविकोल, इसके अलावा फेविस्टिक्स, फेविस्टिक्स का यूज जो है स्टेशनरी आइटम में किया जाता है। और उसके अलावा डॉक्टर फिक्सिट और फेविक्विक जो प्लास्टिक के जो चीज़ होते हैं, प्लास्टिक के जो रॉ मटेरियल होते हैं, यदि वो टूट जाते हैं तो फेविक्विक का यूज करके प्लास्टिक के चीज़ों को आपस में जोड़ा जा सकता है। आप देखें तो 23 से भी ज़्यादा इसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है इंडिया में और इंडिया के बाहर भी तकरीबन 15 से 17 देशों में जो है इसका कारोबार अभी चल रहा है। तो एक मल्टीनेशनल कंपनी है दोस्तों और Multibagger share है, क्योंकि प्रोडक्ट्स इसके काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं और पूरे इंडिया में 500 से अधिक इसके डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और 2 लाख से अधिक इसके डीलर्स, रिटेलर एंड कॉन्ट्रैक्टर हैं। तो आप सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी कंपनी है, एक लार्ज कैप की कंपनी है और इसका फंडामेंटल काफ़ी मजबूत नज़र आता हुआ दिख रहा है। और आने वाले टाइम में जब मार्केट में रिकवरी चालू होगी, मार्केट फिर जो है बाउंस बैक करेगा, तो फिर आप पछताते रह जाएंगे कि यार मैंने इसको क्यों नहीं खरीदा। तो एक बार इस कंपनी के बैलेंस शीट को देखेंगे तो आप पाएंगे कि Pidilite Industries का जो मार्केट कैपिटल है, मार्केट कैप है, वो एक लाख एक हज़ार छः सौ छप्पन करोड़ का इसका टोटल मार्केट कैप है। दो हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये इसके बावन वीक का हाई प्राइस है। एक हज़ार नौ सौ नवासी रुपये बावन वीक का लो प्राइस है। Eighty four point two zero जो है इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो है। और ये केवल फेविकोल नहीं बनाती है, पिडिलाइट जो है केमिकल भी बनाती है। और इस सेगमेंट में देखें तो S R F, Gujarat fluorochemical, Deepak nitrate, ये जितने भी टॉप स्टॉक्स हैं उन सब में देखेंगे तो Pidilite इंडस्ट्री नंबर वन पे है। 2020 में इसके सेल्स को देखेंगे तो सात हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए का नेट सेल्स हुआ था, जो 2021 में थोड़ा सा कम हुआ सात हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़, लेकिन फिर मार्च 2022 में इसने बाउंस बैक किया और 9,921 करोड़ रुपए का जो है सेल्स जनरेट करके इसने दिखा दिया कि एक कंपनी काफ़ी पावरफुल है। 2019 में देखें तो 925 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था, जो 2020 में बढ़कर 1116 करोड़ हो गया और 2021 में 1131 करोड़ और 2022 में 1208 करोड़ रुपए का Pidilite Industries लिमिटेड ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। स्टॉक प्राइस के सीएजीआर को देखेंगे तो पिछले पाँच सालों का आप डेटा चेक करें तो पिछले पाँच साल में आपके पैसे को जो है डबल से भी ज़्यादा करने की ये कंपनी क्षमता रखती है। और इसका जो स्टॉक प्राइस का जो सीएजीआर निकल के आ रहा है, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट निकल के आ रहा है, वो आ रहा है ट्वेंटी परसेंट और टेन ईयर का देखेंगे तो ट्वेंटी नाइन परसेंट। तो जितना लॉन्ग टर्म में इस कंपनी को आप होल्ड करेंगे उतना ज़्यादा आपको ये बेनिफिट देता हुआ दिखाई देगा। एक Multibagger share है दोस्तों और यही टाइम है इस गिरावट में इस स्टॉक्स को लपने का, लपकने का। कर्ज की बात करें तो कर्ज 416 करोड़ रुपए के, के करीब में जो है कंपनी के पास, कंपनी के ऊपर शॉर्ट टर्म में कर्ज है।
वहीं रिजर्व प्राइस की बात करें, सरप्लस मनी की बात करें तो छः हज़ार तीन सौ तिरपन करोड़ जो है कंपनी के पास सरप्लस मनी रिजर्व प्राइस पड़ा हुआ है। प्रमोटर्स होल्डिंग देखें तो 69.94% का स्टेक प्रमोटर्स के पास है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास 11.57% का स्टेक्स है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास 7.30% का स्टेक है और पब्लिक के पास 11.19% का स्टेक जो है Pidilite इंडस्ट्री लिमिटेड का है। तो Pidilite इंडस्ट्री लिमिटेड एक Multibagger share है और आज की डेट में आप इसको खरीद के रखते हैं तो आने वाले टाइम में एक बम्पर रिटर्न आपको मिल सकता है, क्योंकि कंपनी की बैलेंस शीट इतनी तगड़ी है, कंपनी ऑलमोस्ट डेप्थ फ्री कंपनी है और सबसे बड़ी बात कि कंपनी जिस सेगमेंट में काम करती है वो अपने सेक्टर का लीडर है। इंडिया में जब भी आप फेविकोल की बात करें, फेविक्विक की बात करें, गम की बात करें तो उस उसमें एक ही प्रोडक्ट लोगों के मन में आता है कि फेविकोल, लेकिन बहुत से कम लोगों को ऐसा पता होता है कि फेविकोल बनाती कौन है। तो फेविकोल बनाने वाली एक कंपनी केमिकल की भी एक कंपनी है पिडिलाइट, और एक Multibagger share है दोस्तों। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं वीडियो को कि मौका मत छोड़ना, क्योंकि यही टाइम है पैसा कमाने का स्टॉक मार्केट का। जितने भी बड़े प्लेयर्स होते हैं वो क्या करते हैं कि जब मार्केट में बिकवाली होती है, जब मार्केट में चौतरफा गिरावट होती है, उस समय वो निवेश करते हैं। और जब मार्केट रनअप कर जाता है, मार्केट जब ऑल टाइम हाई पे जाता है तो वहाँ पर वो सेल कर देते हैं। लेकिन रिटेल निवेशक निवेशक जो है इसका उल्टा काम करते हैं, निचले स्तर पे बेचते हैं, बड़े स्तर पे खरीदते हैं। वीडियो पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें दोस्तों, ताकि Jk EduTech की तरफ से जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।